अशोग गेलोट जी, सचिन पाइलट जी, स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के सीनियर नेता, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, कॉंग्रेस के प्यारे कारे करता, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, इतनी गर्मी में, इतनी गर्मी में आप हमारी बात स सुनने हमारी बगत करने आए इसके लिए दिल से आप सब को बहुत-बहुत धन्यवाद पांच साल से नरेंद्र मोधी जी सरकार में हैं बड़े-बड़े वाहिदे करते हैं आप सबसे कहा पंद्रा लाक रुपए हर बैंक अकाउंट में डालूंगा आपको मिला पंद्रा लाक कोई है यहां जिसको नरेंद्र मोधी जी ने बैंक अकाउंट अच्छा कहते हैं बैंक अकाउंट खोल दिया कहते हैं बैंक अकाउंट खोल दिया 15 लाग रुपे अब आएगा अब आएगा अब आएगा पांच साल से आप बात सुनते ही रह रहे हो पांच महीने पहले मैंने सोचा कि यह जो चौकिदार जी है इन्होंने 15 लाग रुपे का जूट बोला इनको मैं सचाई मैं चौकिदार को सचाई दिखाऊ पांच महीने पहले मैंने कॉंग्रेस पार्टी के इकॉनमिस को तिंक टैंक को बुलाया उनसे एक सवाल पूचा कहा देखिए नरेंद्र मोदी ने 15 लाग रुपे का जूट बोला मुझे आप सचाई बटाईए सिर्फ राजिस्तान नहीं पूरे देश के हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में पैसा डालना चाहूँ तो बिना अर्थ व्यवस्ता को नुक्सान किये कितना पैसा डाला जा सकता है नरेंद्र मोदी ने कहा 15 लाग जूट है आप मुझे सच्चाई बताऊ और उनसे मैंने कहा देखिए मैं आपसे लंबा भाशन नहीं सुनना चाहता मैं नंबर चाहता हूँ नरेंद्र मोदी ने जूटा नंबर दिया मैं सच्चा नंबर चाहता हूँ कितने रुपे मैं हिंदुस्तान की गरीब जनता के बैंक अकाउंट में डाल साकता समय लीजिए पांच महीने है सरकार में में बनेगी समय लीजिए पूरा चेक करके दुनिया के सबसे बहतर एकॉनोमिस से पूछ के मेरे पास आई कुछ दिन पहले चितामरम जी मेरे पास आए कागेश के उन्हें ने एक नंबर लिग दिया मैंने पूछा ये क्या है कहते हैं आपने आपने कहा था कितने रुपे हम हिंदुस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में डाल सकते ये आपका जवाब है बहतर हजार रुपे मैंने गाँ ठहरिए मैंने गाँ ठहरिए बहतर हजार कितने लोगों को बहतर हजार कितने समय में कहते हैं राहुल जी बहतर हजार रुपे पच्चिस करोड लोगों को पाँच करोड परिवारों को और बहतर हजार रुपे एक साल में पाँच साल के अंदर तीन लाक साथ हजार रुपे हिंदुस्तान की सरकार बिना अर्द्रेवास्ता को नुक्सान किये दे सकती है मैंने पूचा बताईए इतना पैसा लाकों करोड रुपे है मैंने पूचा इतना पैसा अगर हम हिंदुस्तान के गरीब लोगों को देंगे तो क्या हिंदुस्तान की अर्द्रेवास्ता वो नुक्सान नहीं होगा कहते हैं राहुल जी हमने कैल्कुलेशन करा है नुक्सान छोड़िए हिंदुस्तान की अर्द्रेवास्ता को फाइदा होगा मैंने पूछा बताईए कैसे कहते हैं देखिए हिंदुस्तान के अर्व्यवस्ता अच्छी तरह चल रही थी कोई प्रॉब्लम नहीं था नरेंद्र मोदी ने दो जटके मारे पहला जटका कुलाडी लेकर नोट बंदी किया और दूसरा जटका दूसरे पैर पर गबर सिंग टैक्स दूसरी कुलाडी भडाक से मारे अब जैसे ही अब जैसे ही नरेंद्र मोदी ने ये दो कुलाडी हमारी जो हमारे चोटे दुकानदार थे किसान थे मज़दूर थे चोटे बिजनस चलाने वाले लोग थे बेरुददार युबा थे उनके जेब में से एक दम नरेंद्र मोदी जी ने पैसा चीना देखिए नोट बंदी और गबर सिंग टैक्स गरीबों से पैसा चीनने का तरीका है उन्होंने पैसा चीना जैसे उन्होंने आपके जेब में से पैसा निकाला आपने माल खरीदना बंद किया पैसा ही नहीं कर चीज़े कहां से खरीदेंगे पैंट शर्ट साबन तूथ पेस्ट जो भी आप पहले खरीदे थे वो आप नहीं खरीद पाए कम खरीदा जैसे ही आपने कम खरीदा हिंदुस्तान के दुकांदारों को नुकसान हुआ जैसे ही आपने कम खरीदा हिंदुस्तान की फैक्टरियां ने माल बनाना बंद किया और जैसे हिंदुस्तान की फैक्टरियां ने माल बनाना बंद किया हिंदुस्तान के फैक्ट्रियों के मालिकों ने हिंदुस्तान के युवाओं को बुलाया का वही अब आपकी यहां कोई जरुरूरत नहीं है वापिस जाएए चलिए यहां पे तो कुछ बिनाना ही नहीं है तो नियाई योजना जो नरेंद्र मोधी जी ने नोट बंदी की गबर सिंग टैक्स लागू किया आपके जेब में से पैसा निकाला अब नियाई योजना सीधा डाइरेक्ड आप ही के बैंक अकाउंट में लाखों करोड रुपए डालेगी जैसे ही वो पैसा 25 करोड लोगों के हाथ में आएगा राजिस्तान के बेरोध गौर युवाव के बैंक अकाउंट में जाएगा माताओं बेहनों के बैंक अकाउंट में जाएगा किसानों के बैंक अकाउंट में जाएगा वैसे ही आप उस पैसे का स्तमाल करेंगे आप चीजे खरीदना शुरू करेंगे जैसे ही आप चीजे खरीदना शुरू करोगे दुकानदार बेचना शुरू करेंगे जैसे ही डिमांड बनेगा फैक्टरियां चालू हो जाएंगे फैक्टरियां चालू होंगी खेटरी हमाले केंगा भाईया उन्हीं युवाओं को पकड़के लाओ जिनको हमने फैक्टरी से निकाला था उनको बुलाओ रोजगार की जरुरूष है फैक्टरी चालू करनी है और लाखों युवाओं को राजस्तान में बाकी प्रदेश्चों में लाखों युवाओं को मिलना शुरू हो जाए तो बताया कि नियाई योजना बहत्तर हजार रुपए पांच करोर बैंक अकाउंट में सिर्फ गरीबों को नहीं मदद करेगा हिंदुस्तान के गरीबों को मदद करेगा किसानों को मजदूरों को मगर छोटे को मदद करेगा चोटे बिजनस चलाने वालों को मदद करेगा फैक्टरी वालों को मदद करेगा और जो बेरोज गाही हुआ है उनको सबसे जादे मदद करेगा हमने इसको नियाई योजना नाम दिया मुझसे पूचा गया भईया इसको क्या नाम देना चाहिए पहले हम नाम देते थे महात्मा गान्दी मन्रिगा भुजन का अधिकार मैंने का नई इस बार इस योजना को नियाई योजना नाम देना है क्योंकि पिछले पाँच सालों में नरेंद्र मोदी ने चोकिदार ने हिंदुस्तान के सब लोगों के साथ अन्याए किया है और अगले पाँच साल में हमें दिखाना है कि हम अन्याए को बदल के हम बदला नहीं लेते हैं तो मैं बदले की बावना से नहीं बोल रहा हूं मगर जो आपसे च्छीना गया है पाँच साल जो आपसे च्छीना गया ह उन लोगों को दिया गया है किन लोगों को मैं पताता हूँ देखिए अनिल अनिल अम्बानी मेहुल निराब ललित ये ये पंद्रा लोग है भाई और बहनों पंद्रा है पंद्रा लोगों ने पाच लाग पच्पन हजार रुपया हिंदुस्तान के बैंक से चीना कर्ज लिया और वापिस नहीं देते हैं और नरेंदमोजी जी इनकी रक्षा करते हैं पाच लाग पच्पन हजार करों रुपय कर्जा इनका माप किया नरेंदमोजी में पाच लाग पच्पन हजार करों 45,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 पंद्रा सो करोड रुपए कॉंग्रेस पार्टी ने दिलवाई थे पानी की योजना के लिए सिचाई की योजना के लिए नर्मदा का पानी आपको पंद्रा सो करोड रुपए नहीं दे पाए आप अपने अपसे सवाल पुछो आपके पानी के लिए पंद्रा सौ रुपे नरेंदर मोदी ने नहीं दिया मीरव मोदी को 35,000 करोर रुपे दिया ऐसे बीस डिस्ट्रिक्स का काम किया जा सकता था बीस एक छोड़िये मगर नहीं किसान की मदद नहीं की जाएगी बेरोज़कार युवा की मदद नहीं की जाएगी माताओ बेहनों की मदद नहीं की जाएगी अने लंबानी मैउल चौक्सी नीरव मोदी की मदद की जाएगी ऐसा हिंदुस्तान हमें नहीं चाहिए क्या जरुवत है ऐसे हिंदुस्तान की सब को न्याएं मिलना चाहिए दूसरा उधारन देता हूँ इस जिले से बहुत सारे लोग बाकी हिंदुस्तान में काम करते हैं नरेंद्र मोदी बुलिट ट्रेन की बात करते है भाईयों और बेहनों बुलिट ट्रेन के लिए नरेंद्र मोदी ने एक लाख करोर रुपे सेंक्शन किया है एक लाख करोर रुपे